हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? अक्सर मैं आपके सामने नई नई जानकारी लाता रहता हूँ। वर्ग तीन से रिलेटेड कोई भी कमेंट आप करते हैं उन पर वीडियो जरूर बनाता हूँ। अभी मैं आपके कमेंट के रिप्लाई देने के लिए आया ही था दोस्तों। सबसे ज़्यादा कमेंट कल के उस वीडियो पर कि सर ये बताएं वर्ग तीन की डेट आगे बढ़ गई है, स्क्रीनशॉट वायरल हो रहा है। हालांकि मैंने पीएबी की वेबसाइट पर आपको स्वयं बताया था कि डैशबोर्ड अपडेट नहीं हुआ है, इसलिए पुरानी अपडेट उस पर चल रही है। और जो आपका परीक्षा कार्यक्रम है वहाँ पर दो जनवरी अभी भी डेट आपकी वर्ग तीन की टली हुई है। तो उसे देखते हुए यदि आप तैयारी करेंगे तो कोई नुकसान आपका नहीं होगा, क्योंकि तैयारी तो आपको ही करनी है। ऐसा नहीं है कि दो जनवरी के बाद कोई और तैयारी करेगा या अभी से जितने भी आपने एग्जाम दिए हैं किसी और ने आपकी जगह तैयारी की, तैयारी आपको ही करनी है। तो जो समय मिला है उसका यूज करना चाहिए। अब बहुत से भाई बहनों ने कहा कि सर ये तो बता दें कि हमारी जो एग्जाम होगी उसके एडमिट कार्ड कब तक आ जाएंगे या फिर जो डेट आगे बढ़ेगी उसकी अपडेट कब तक आ जाएगी। दोस्तों पीएबी में कॉल किया गया, पीएबी के कॉल करने से एक ही जवाब मिला कि हम जो भी डिसीजन लेंगे वो हमारी वेबसाइट पर देखने को मिल जाएगी, आप रेगुलर हमारी वेबसाइट को विजिट करते रहें। पीएबी का यही वक्तव्य है, जो भी आप कॉल करोगे उन्हें। ठीक है दोस्तों, इसके अलावा दोस्तों एक मेरे फ्रेंड हैं जो भोपाल में ही रहते हैं और जिनका वर्ग एक में सिलेक्शन हुआ है, तो मैंने उनसे कहा कि आप जाकर ये पता लगाएं पीएबी में, क्योंकि आप भोपाल में ही हैं तो जा सकते हैं पीएबी के ऑफिस में कि वर्ग तीन की एडमि-, जो एडमिट कार्ड हो या फिर आपकी जो डेट आगे बढ़ने की कोई भी न्यूज हो तो वहां से आप निकाल सकें। तो वो वहां पर गए भी थे दोस्तों, वहां पर भी सेम बात उनसे कही गई कि हम अपनी वेबसाइट पर, अ, जो भी सूचना है वो अपडेट कर देंगे, तो आप परेशान ना हो, अपनी पढ़ाई करते रहें। हालांकि वो वर्ग एक में सिलेक्टेड हो गए तो वो उस हिसाब से एग्जाम की तैयारी अब कर नहीं रहे। तो दोस्तों ये है कि उन्होंने एक ही बात बार बार वो दोहराते हैं। आप भी यदि उन्हें कॉल करोगे तो यही कहेंगे कि हमारी वेबसाइट पर हम अपडेट कर देंगे। अब कब कर देंगे ये भी सुन लें दोस्तों, पंद्रह से लेकर बीस तारीख के बीच में, पंद्रह से बीस दिसंबर के बीच में या तो आपके एडमिट कार्ड जारी हो जाएंगे। एडमिट कार्ड जारी हो गए तो समझो कि आपके एग्जाम फाइनल है। अब बहुत से लोग यहाँ पर बहस करने लगते हैं, सर कैसे भी एडमिट कार्ड नहीं आने, डेट आगे बढ़ेगी। चलो ये चीज़ हम मान लेते हैं, लेकिन पढ़ाई तो आपको ही करनी है। डेट आगे बढ़ जाएगी उसके बाद और कोई पढ़ाई करेगा क्या? तो पढ़ाई करने यहाँ पर नहीं छोड़ना है। मेरा एक ही मकसद है, इस बहस में उलझने का मकसद है ही नहीं। यदि डेट भी आगे बढ़ती है आपकी तो पंद्रह से बीस दिसंबर के बीच में उसका अपडेशन आ जाएगा। ठीक है, तो पंद्रह दिसंबर से लेकर बीस दिसंबर तक को आपको जो है वेट करना ही है। अब इस वेट में जो हमारा समय बर्बाद होगा, जो टाइम खर्च होगा दोस्तों, उसका यूज तभी है जब आप पंद्रह दिन तक और तैयारी अच्छे से कर लो। यही मानकर तैयारी कर लो कि दो जनवरी को एग्जाम होगा और दो जनवरी को आपका एग्जाम हो गया तो आपको लाभ मिल जाएगा। तो इससे नुकसान कहीं से कहीं तक नहीं है। नुकसान कहाँ होगा दोस्तों, जब आप ऐसी बातों में उलझ जाओगे जहाँ पर यह बताया जाएगा कि डेट्स आगे बढ़ जाएगी, पढ़ाई मत करो, पढ़ाई को छोड़ दो, आपका मन लगेगा ही नहीं। और सबसे बड़ा नुकसान होगा वर्ग एक और वर्ग दो वाले एक एक नंबर से दो दो नंबर से चयन सूची में आने से रह गए थे। वो इस बात को बेहतर रूप से जानते हैं और वो अब एक गलती वर्ग तीन में कैसे भी नहीं दोहराएंगे।
ठीक है दोस्तों, और बहुत से लोग ये कहते हैं कि सर पढ़ाई के लिए समय ही नहीं मिला तो डेट आगे बढ़नी चाहिए। अरे भैया बारह महीने मिले, जनवरी में आपके फॉर्म फिल हुए थे और जनवरी में ही एग्जाम प्रस्तावित हैं, तो बारह महीने मिले हैं। और बीच में तो इतना अच्छा समय आया था लॉकडाउन के रूप में कि आप घरे में थे, कोई भी बाहर की ऐसी दुनिया शुरू नहीं हुई थी जिसमें आप बिजी हो जा, कोई कोचिंग क्लास, सिर्फ घर में ही थे। तो घर में ही जब हैं तो उससे बेस्ट पढ़ाई के लिए कौन सा समय था, तो उस समय का भी आप यूज नहीं कर पाए, यानी कि बारह महीने में आप टाइम मैनेजमेंट कर ही नहीं पाए, तो फिर आपको कितना समय चाहिए? क्योंकि कोई भी आप बोर्ड एग्जाम देखें वो भी एक साल में हो ही जाता है, तो बोर्ड एग्जाम की तैयारी भी एक साल में कर ही लेता है बंदा, तो इसकी आपने बारह महीने में तैयारी नहीं कर पाई तो फिर कितना समय चाहिए? और जिनकी तैयारी बेस्ट है उन्हें यह डर लग रहा है कि फिर से डेट आगे बढ़ गई तो फिर से हम वहीं की वहीं अटक गए, क्योंकि हम एक साल से अटके हुए, हम सोच रहे थे कि अप्रैल में कैसी एग्जाम हो जाएंगे, उसके बाद हमारी पी ज्वाइनिंग की प्रोसेस शुरू हो जाएगी, तो हमारे तो एग्जाम ही नहीं हुए। तो उनका कहना भी सही है। तो दोस्तों उनसे मैं एक ही बात कहना चाहूँगा कि यदि आपकी पढ़ाई अच्छी है तो दो जनवरी को तो आप बेस्ट करोगे। मान लो कि डेट थोड़ी आगे पीछे हो जाती है तो आपके सामने सी टेट है, इकतीस जनवरी को सी टेट के एग्जाम होने हैं, उसमें बेस्ट करो दोस्तों, है ना। तो सी टेट के बाद केंद्रीय विद्यालय में काफी जॉब्स निकलती हैं और जिनका सी टेट क्लियर है मैं उनके लिए जॉब न्यूज लाता रहूंगा। आप फॉर्म फिल करें, केंद्रीय विद्यालय में यदि आपका सिलेक्शन हो गया ना दोस्तों, तो बस mp tet या फिर जो राज्य की टेट होती है वो कहीं भी नहीं लग रही आपके सामने, उसका वेतनमान और सब कुछ बहुत अच्छा होता है, तो आपको तो लाभ ही लाभ है। यदि आप तैयारी कर रहे हो, तैयारी कंप्लीट है तो वर्ग तीन दोगे, और यदि वर्ग तीन थोड़ी बहुत ही आगे बढ़ी तो आप सी टेट दोगे तो उसमें भी अच्छा करोगे। जिनके पास सी टेट नहीं है, फॉर्म फिल करा है, तो दोनों का सिलेबस तो सेम ही है, तो कोई दिक्कत नहीं। अब सेकंड ये कहते हैं कि बहुत से लोग ये कहते हैं कि सर ये जो परीक्षा है वो तो आगे ही बढ़ती रहनी है, या फिर वर्ग एक और दो में तो ये कहते थे कि कैंसिल हो गई, यहाँ तो खैर परीक्षा आगे बढ़ने की बात कही जाती है। तो उनसे एक चीज आप जरूर पूछें कमेंट बॉक्स में कि जब परीक्षा होनी नहीं है, यानी कि जनवरी से अप्रैल हुआ, अप्रैल से सितंबर हुआ, सितंबर से फिर दोबारा जनवरी, दो जनवरी बताया जा रहा है ना, अब दो जनवरी से यदि वो बता रहे हैं कि भैया आगे बढ़नी है कुछ लोग, तो उनसे ये कहें कि हम जो आप हमें टेस्ट सीरीज बेच रहे हैं, जो भी आप हमें नोट्स बेच रहे हैं, उन्हें हम क्या करेंगे, उन्हें क्यों खरीदें? जब एग्जाम होनी नहीं है तो उसकी टेस्ट सीरीज खरीद के क्या करोगे, मुझे बताओ। तो उनसे एक सवाल जरूर पूछें कि जब आप कंफर्म ये बता रहे हैं कि एग्जाम डेट्स आगे बढ़ेगी, एग्जाम होने नहीं है, तो आप जो भी हमें मटेरियल बेच रहे हैं हम उसे क्यों खरीदें, हमारे किस काम का? ठीक है, फिर वो आपके किसी काम का है ही नहीं। और जो भी ये भविष्यवाणी करते हैं वो यदि डेट्स आगे बढ़ने की भविष्यवाणी की अपेक्षा ये भविष्यवाणी कर दे कि वर्ग तीन की किस डेट में एग्जाम होंगे तो बेहतर होगा, क्योंकि भविष्यवाणी करो तो ऐसी करो कि किसी के काम आ जाए। तो ये भविष्यवाणी कर देना कि डेट्स आगे बढ़ जाएगी, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, उसकी जगह एक भविष्यवाणी ये कर दो कि किस डेट को एग्जाम होगा, क्या 2021 में एग्जाम होगा वर्ग तीन का, क्या 2022 में एग्जाम होगा वर्ग तीन का, क्या 2023 में एग्जाम होगा वर्ग तीन का, और किस डेट को होगा, ये भविष्यवाणी कर दें, मैं मान जाऊंगा उनको, क्योंकि ये तो बहुत ही आसान है कि डेट आगे बढ़ेगी और अपनी टेस्ट सीरीज वगैरह बिजनेस करते रहो, तो बिजनेस पर्पज से तो वो अपना लाभ कमा रहे हैं, आपका नुकसान कर रहे हैं दोस्तों। ऐसे लोगों से हमें सावधान रहना है जो हमारा समय बर्बाद कर रहे हैं और आपको फोकस करना है सिर्फ पढ़ाई पर। एक और बात और ध्यान रखें, जितनी भी आपकी डेट्स आगे पड़ रही है ना, बहुत से लोग ओवरेज हो रहे हैं, बहुत से लोग जो हैं दोस्तों 2020 में ओवरेज हो चुके हैं। अब वो कहते हैं कि सर हम तो 2020 में ओवरेज हो गए, अब हम पढ़ाई करें कि नहीं करें वर्ग तीन की, आपको करना चाहिए। यदि आप ओवरेज हो गए तो ये आपकी गलती नहीं है, कोरोना वायरस के चक्कर में 2020 में कोई भी एग्जाम कंडक्ट नहीं हो पाया है, 2021 में हो रहे हैं, तो ये आपकी गलती नहीं है, तो आपको बेनिफिट्स वहां पर मिल सकता है दोस्तों आगे चलकर। और यदि आपने एग्जाम ही नहीं दिया, उसमें अच्छा ही नहीं किया, तो फिर वो बेनिफिट भी आपके किसी काम का नहीं है। तो जो भी ओवरेज हो रहे हैं वो ये ना सोचें कि हम ओवरेज हो गए अब वर्ग तीन के एग्जाम। हाँ, ये वाकई में एक बहुत बड़ी विडम्बना है कि एग्जाम नहीं हो रहे हैं और 2021 में एक संभावना बन रही है, वहां भी लोग ये खबरें फैला रहे हैं कि आप पढ़ाई ना करो, एग्जाम डेट तो आगे बढ़ेगी। यार पढ़ाई नहीं करोगे तो एग्जाम देकर भी क्या कर लोगे, है ना। पढ़ाई के बेसिस पर यदि एग्जाम निकालोगे, पढ़ाई ही नहीं करोगे तो एग्जाम देना ना देना आपका एक सा ही है, फिर तो कोई फायदा नहीं है। तो पासिंग मार्क लाओगे और पासिंग मार्क से अभी तक किसी की ज्वाइनिंग होती नहीं है, क्योंकि इतनी सीट्स आ जाएं कि पासिंग मार्क तक कट ऑफ निकल जाए तभी है ना। और ये कॉमन एंट्रेंस एग्जाम है, तो यहाँ तो अच्छे नंबर लाने ही पड़ेंगे दोस्तों। तो आप इस बात को समझें कि 15 दिसंबर से लेकर 20 दिसंबर तक आपको वेट करना ही है, और जब वेट करना है तो पढ़ाई भी कर लो, पढ़ाई छोड़कर कौन सा लाभ हो जाएगा। और जो लोग 12 महीने में तैयारी नहीं कर पाए वो ये सोच रहे हैं कि कुछ और समय मिल जाए, तो फिर कितना समय आपको चाहिए। आप स्वयं आत्ममंथन जरूर करें अपनी बात पर कि जब हम 12 महीने में पढ़ाई नहीं कर पाए वर्ग तीन की, तो कितने सालों में हमें पढ़ाई करनी है, कितने साल और लगेंगे, ये सोचें। और जिनकी पढ़ाई पूरी हो चुकी है चिंता ना करें। अगर आपका mp tet में जो भी एग्जाम आगे पीछे हो रहा है उसकी चिंता ना करें, सी टेट की तैयारी आपकी चली रही है, वो क्लियर हो जाएगा, उसके बाद ऑप्शन ही ऑप्शन। और जिनका सी टेट प्रमाण पत्र है, मैं बिल्कुल आपके लिए जॉब न्यूज लाता रहूंगा, उसमें डालते रहना। अगर आपका केंद्रीय विद्यालय में हो गया, आपका बात ही खत्म हो गई कि भैया हमारा गवर्नमेंट जॉब हो गया, तो फिर इसकी आपको जरूरत ही नहीं पड़नी वर्ग तीन। तो दोस्तों ये एक कल के वीडियो पर ही था, तो प्लीज़ ये ना पूछें बार बार, क्योंकि 15 तारीख तक कोई आपको बता नहीं सकता। हाँ, अटकले सब लगा सकते हैं, वो अटकले में जो फंस गया ना और दो जनवरी को या उसके बाद जो एग्जाम हो गया ना, वो पढ़ाई नहीं कर पाया तो वो निपट गया, चाहे दो नंबर से निपटे चाहे चार नंबर से, वो अपनी लाइफ जो है उसने खुद ही निपटा ली। तो उन लोगों के लिए तो हम कुछ नहीं कर सकते, लेकिन आप जैसे टैलेंटेड लोगों के लिए जो पढ़ पढ़ाई जारी रखे हुए हैं उनके लिए बहुत कुछ कर सकते हैं, और आप भी दूसरों के लिए बहुत कुछ कर सकते हैं। तो ये वीडियो ऐसा ही था, आपने इसे देखने के लिए इतना समय निकाला उसके लिए दिल से धन्यवाद।